नमस्कार दोस्तों, ये खुला हुआ देख रहे हो ना सब, ये मत देखो, ये तो उसका ऑन पैड है वो हटा रखा। बट हाँ, मेन मुद्दा आते हैं, आज क्या करने वाला हूँ मैं। आज हम कर रहे हैं इस गाड़ी का क्या रेडिएटर चेंज। रेडिएटर क्यों चेंज करा है मैं आपको दिखाता हूँ आगे। हाँ, इसको चेंज करने की जरूरत किन किन चीज़ों की पड़ेगी बता दो। देखिए दस एम एम का तो ये आपको चाहिए ही चाहिए ताकि आप बम्पर हटा सको। और साथ ही ये है ना, इसमें भी दस एम एम के ही लगे। वो निकालने का तरीका बताता हूँ जो कि आसान है बहुत ज़्यादा। फिलहाल बम्पर हटाता हूँ। ये देखो ऐसा रेडिएटर कहीं देखा, ये इसके चूरे हैं फिलहाल के लिए। ओके, ऐसा रेडिएटर आपने देखा नहीं। एक्चुअल में हुआ क्या था, मैंने इसमें इसमें क्या हुआ, कूलेंट कहीं से लीक हो रहा था, मैंने पता नहीं चला उसमें। बाद मैंने नया कूलेंट भी डाल दिया, वो भी लीक होने लगे। फिर देखा तो यहाँ कहीं से प्लास्टिक साइड डैमेज हुआ था। फिर मैंने इसको पूरा ही निकाल दिया, क्योंकि ये ऊपर का टैंक टैंक तो मिलता नहीं मेरे को, पूरा ही बदलना पड़ता। और पूरा ला गया हूँ नया। कितने का पड़ा ये सब बताता हूँ। फिलहाल अब इसको निकालने का सीन कैसे करें, पहले तो इसका सारा कूलेंट निकालना पड़ेगा क्योंकि कूलेंट इसमें नया है। एक इसको अलग ही करते हैं, ठीक है। फिलहाल बम्पर निकाल लेता हूँ पहले, फिर इधर होता एक दो और नीचे से हटेगा, नीचे घुसना पड़ेगा इसके। आगे कंडेंसर है और कंडेंसर को बिना डिस्कनेक्ट किए इसको निकालना होता है। देखो ये जो कंडेंसर है ना, ये सिल्वर कलर का होता है ना, ग्रीन हो गया। अब ग्रीन क्या है इसमें, सारा ये नया और फ्रेश कूलेंट है। देख रहे हो ये जो कंडेंसर है ना, इसके साथ ही बोल्ट इन होता है। यहाँ इन यहाँ से खोल लेना है इसको और नीचे से हटा लेना है। इसमें ये होता है ना, ये देख रहे हो लॉक टाइप के, उसी में नीचे जो ब्रैकेट होता है उसमें बैठा हुआ होता है और बाकी ऊपर इसमें ब्रैकेट लगे होते हैं, ठीक है। सबसे पहले इसका कूलेंट निकाल लेता हूँ जितना है। उसके लिए क्या करना है, रुको। हाँ, सबसे बुरी जो बड़ी मेहनत बोलते हो ना, गाड़ी के नीचे घुसने की है, और वो चीज़ यहाँ पर करनी ही पड़ेगी। इसमें ये ये है नीचे वाला पाइप, उस ये वाला, रुको, आपको कौन सा खोलना है, ये वाला, ये बोल्ट खोल लेना, दस एम एम का है ये। वैसे इसमें क्लिप भी आती है बट मैंने बोल्ट लगा रखा है। इसको निकाल के रेडिएटर है वो खुल जाएगा। और एक पाइप ये पीछे लगा होता है ना, इसको खोलने की ज़रूरत नहीं। क्यों? क्योंकि ये यहीं अटैच रहेगा, बस हमें रेडिएटर इसको साइड करनी है। निकाल देता हूँ फिर दिखाता हूँ। देखो ये हो गया ना ढीला। अब अगर ये तो जैसे नया परसों ही लगा है ना, तो ये तो आसानी से निकल जाना चाहिए मेरे अंदाजे से। हाँ देखो घुमा घुमा के, लेकिन अगर ये पुराना होता ना तो निकलता नहीं आसानी से। तो मैं इसको निकालता हूँ, लेकिन नीचे से नहीं, नीचे से निकालूंगा तो मेरे ऊपर पड़ेगा कूलेंट। और हाँ, ये चीज़ ठंडी गाड़ी में करना, रेडिएटर से रिलेटेड कुछ भी काम करोगे। ओके, मैं इसको ऊपर से निकालता हूँ और जो इसका डब्बा है इसको नीचे लगाऊंगा ताकि ज़रा सा भी कूलेंट इसमें बर्बाद नहीं होना चाहिए। ओके, जो कंटेनर है बिल्कुल एक्यूरेटली इसके नीचे, कहाँ गया, थोड़ा बहुत तो बर्बाद होगा ही यार, यहाँ पर आया, ठीक है। देख लेना हल्के हल्के निकाल के। और इसको निकालता हूँ ऊपर की साइड से, यहाँ से। ठंडी गाड़ी है अभी, कोई गर्म गाड़ी नहीं है।
ये इसके फ्लो को है ना हाथ से रोक लेना, हाँ, अदरवाइज कूलेंट बर्बाद हो जाएगा। देख रहे हो प्योर कूलेंट है यार बिल्कुल। इसको निकलने देते हैं, नया है बिल्कुल। थोड़ी देर जितनी देर निकले उतनी देर निकलने दो। रेडिएटर निकालोगे ना, रेडिएटर के अंदर अभी और रहेगा और वो साफ़ कर रखा था रेडिएटर। देखो जब तक वो खाली होता है ना उसको पूरा खाली होने देना, क्योंकि उसके अंदर बहुत रहता है, जितना बच जाए उतना अच्छा करना है, कूलेंट है तो अगर उसको रीयूज़ करना है ओके। तो अब क्या करना है, ये पाइप से देखो ये पाइप हमको रीयूज़ करना है ना, तो इसमें तो लगा ये वाला लॉक, इसको कर लो पीछे दबा के। और ऐसा होता है ना, ये देखो ये बहुत हार्डली जाएगा, छोड़ना मत वरना छटकता है बड़े गंदे ढंग से। ये है ना, ये गया पीछे ओके। ये जो है ये इसमें चिपके रहता है, तो इसको रुको क्या करना मैं बता रहा हूँ। पहले तो ये छोटे वाले को निकाल देना जो इधर रिजर्वायर से अटैच होता है, ये साइड हो गया, इसको कर लेना साइड। रिजर्वायर निकालने की ज़रूरत नहीं है कोई। अब इसको क्या करना है, घुमा घुमा के निकालना है। ये देखो ये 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 देखो इसमें तो आसानी से निकल गया। कई कई में तो जिनमें रेगुलर जो टैप वाटर का यूज़ करते हैं ना, इसमें बहुत ज़्यादा रस्टिंग हो जाती है, उसमें तो बिल्कुल निकलता ही नहीं है। और इसके अंदर होने के तो इसके अंदर भी ये है, इसमें खोल के इसको भी क्लीन करना चाहिए ऐसे कायदे से ओके। ये हो गया। क्या होता है ना, इनमें होती है रस्टिंग, जैसे बाहर वाला खोलोगे, रुको देखना, ये पूरा घूमेगा है नहीं, और अंदर इसमें कुछ ऐसे अटका भी नहीं सकते। तो इसका एक तरीका तो यह है, इसमें डालो ऐसे पेचकस, हो गया, पेचकस फंसा लिया इसमें। अब खोलो इसको, देखो लगा लिया ना, अब देखना बढ़िया करके खुल जाएगा। देखना मेन पीछे का ना, देखो पीछे नहीं घूमा, ये देखो खुल रहा है ना बढ़िया करके। बस यही करना है और इसको यहाँ से निकाल लेना है, ठीक है। ये निकल गया। सेम अब इसी तरीके से ये वाला भी निकल निकाल लेना। ये खुल गया, इसके पीछे भी पेचकस फंसाना पड़ा था। चलो जो भी है, कंडेंसर साइड हो गया ना खुल के। अब देखो एक चीज़ है, ये कंडेंसर जुड़ा होता है इधर एसी की लाइन से, इसको अगर हम खोलेंगे सारी एसी गैस निकल जाएगी। इसको नहीं खोलना है, इसको अपना साइड कर देना है और बहुत हल्के से, ठीक है, नहीं तो इतना सॉफ्ट होता है कि ज़रा ज़रा इसमें फिन्स डैमेज हो जाती है। देख रहे हो ना, रेडिएटर देखो एक दो इनसे अटका हुआ होता है, तो उसके लिए वही चाहिए क्या होता है, दस एम एम के अपने खोलो और ये क्या एक ही हाथ से खुल जा रहे। तो ये निकल गया ब्रैकेट। अब इनमें एक चीज़ करना ना, इनको जब भी निकालोगे इनको इन्हीं की साइड रखना, अदरवाइज़ क्या होता है ये पुराने होते हैं ना, रस्टेड हुए रहते हैं, तो ये निकल तो जाते हैं बट लगने में दिक्कत करते हैं। तो जैसे इस साइड के थे इनको इसी साइड रख रहे हैं, और ये इस साइड का था इसको इस साइड रख रहे हैं, ठीक है। ये ब्रैकेट निकल गया, एक इस साइड रख लिया, दूसरा ब्रैकेट ये इधर है, ओके, यहाँ। और इसके पीछे एक जो फ़ैन के लिए कनेक्शन है वो यहाँ जा रहा है, उसका कपलर है ये, इसको भी यहाँ से निकाल लेना।
ठीक है, ये मैं निकाल लेता हूँ फिर। तो ये कनेक्शन हट गया, ठीक है। अब जो अपना रेडिएटर है ये साइड हो जाएगा, इसको एक ब्रैकेट होता है इधर, ये है ना जो एयर फिल्टर वाला, इसको भी खोल ही लेना। वैसे मेरे को इसको पहले खोल लेना चाहिए बट मैंने सोचा कि निकल जाएगा, चलो कोई नहीं, बाद में भी खोल सकते हो क्योंकि इसको निकालने में अटक रहा है, इसको भी निकाल के साइड कर लेना। ओके, अब ये हो गया, ये ब्रैकेट अपना दूसरा वाला इस साइड आ गया, इनको ऐसे संभाल लो। अब जो इसको करो एक साइड, देखते हैं अभी इसको निकाले बिना खुलता है नहीं खुलता, अदरवाइज वैसे कोशिश करिए। अभी देखो इससे कितना कूलेंट और निकल रहा है ना, तो इसी कूलेंट को बचाना है। ये देखो, एक तो इस गाड़ी में जगह नहीं है ना बिल्कुल, नीचे इतना बवाला आगे इतना बवाला। अब मैं क्या करूँगा, देखो इसको आगे करता हूँ, देखो ये है जो कंडेंसर, इसका तुम कनेक्शन खोल नहीं सकते, पूरी एयर लीक हो जाएगी, मतलब एसी की गैस, फिर हज़ार रुपये का फटका लगेगा। तो इससे बढ़िया इसको जैसे तैसे जुगाड़ लगा के साइड करता हूँ। फोम को साइड करो, बहुत सॉफ्टली ट्रीट करना है इसको। ये मैं कर लेता हूँ पहले यार, एक हाथ में मोबाइल पकड़ के हो रहा, खाली नुकसान जो होगा, ठीक है। तो एक चीज़ समझने वाली, इस गाड़ी में जगह तो बिल्कुल है नहीं। यहाँ की तरफ से ये लग जा रही है आईडी बॉटल, ये इस साइड से। अब जैसे अगर इसको बाहर को भी हम थोड़ा बहुत खींच लेना तो ये पीछे इसके श्राउड में यानी कि जो फ़ैन का यूनिट है ये लग जा रहा है। अब क्या करते हैं, इस मैं ना इस फ़ैन को जो यूनिट है इसको खोल देता हूँ, एक और एक दो का उधर है, एक उधर, इसके नीचे घुस के उसको खोल लेता हूँ, इसको पीछे कर लूँगा और फिर शायद से ये निकल जाना चाहिए। ओके, ये कर, पहला एक, और इनको ना इसी उसमें ऑर्डर पे रखना कि वापसी में लगाओ तो जहाँ से जो निकला उसको वहीं लगाना है। ओके, यहाँ रख लेते हैं एक, और दूसरा कहाँ है, दूसरा है ये। मैं तो सोच रहा था बहुत हार्डली निकलेंगे बट ऐसा कुछ नहीं हुआ, आसानी से निकल गया। अब है नीचे दो, मैंने यहाँ के ना चारों ही बोल्ट साइड कर लिए। अब इसको निकाल लेना है। जी फाइनली बड़ी मशक्क़त के बाद ये जो रेडिएटर है पुराना ये निकाल लिया है और फैन मैंने पीछे कर दिया था। अभी इसमें जो कूलेंट निकल रहा है ना, वैसे इसमें दिखाऊँ कहाँ से फटा था, ये टॉप से। अब इसमें और है, देख रहे हो, इसका टॉप से जो टैंक का पार्ट होता है यहाँ पर से टूट गया। तो अब करते हैं इसको रिप्लेस और डालते हैं नया। लेकिन उससे पहले ये जो अपना कूलेंट है ना, देख रहे हो बिल्कुल साफ़ है, इसको क्या कर लेते हैं, इसमें दोबारा डब्बे में डाल लेते हैं और ताकि हम इसको रीयूज़ कर पाएँ, बर्बाद कुछ नहीं करना है, ठीक है। वो कर लेता हूँ, नया वाला निकालता हूँ, वो मैं आपको दिखाता हूँ कितने का पड़ा और कैसा है। ये नया रेडिएटर और ये मुझे पड़ा, रुको खोल दूँ पहले इसको। रेट तो इसमें लिखे कितने, इक्कीस सौ पच्चीस, लेकिन मेरे को दिया सत्रह सौ पच्चीस का। ये देखो जेन्युइन था आपका कितने का था? सत्ताईस सौ कुछ का। बट यार मुझे पूरे आप देख रहे हो ऑलमोस्ट एक हज़ार से ज़्यादा का इसमें अंतर आ रहा है तो मैंने सोचा चलो ये लेते इससे पहले मैंने ये जो कंडेंसर आफ्टर मार्केट ही लगाया है, बढ़िया चल रहा है, जिसका बजट नहीं होता अब क्या करें, है नहीं? मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ बाहर। पैकिंग देख रहे हो कितनी ज़बरदस्त कर रखी है और बाकी इसमें, जैसे मेरे पुराने वाले में ये नहीं थी ना बार बार मुझे जब भी ड्रेन करना होता था, फ्लश करना होता था बार बार इसको खोलना पड़ता था, इसमें ये भी है तो इसका एडवांटेज ये है। बाकी तरीका तो वही है, नीचे ये दे रखे दे रखे ऑल्टो और Wagon R का सेम ही आता है मैंने। तो जी ये है कुछ रेडिएटर अपना और इंस्टॉलेशन का कुछ इस तरीके से आएगा, ओके। अभी इसमें फिन्स चेक कर लेना होता है क्योंकि ये जो मेन फिन्स होते हैं ना, फिन्स डैमेज नहीं होनी चाहिए, ओके। और गारंटी वारंटी का मैंने पूछा नहीं, सच बोलूँ तो मुझे लगता भी नहीं देते नहीं देते, चलो वो तो बात की बात है। इसको करता है अब इंस्टॉल। और एक चीज़ है, मैं पहले उसको वहाँ बैठा लेता हूँ, पीछे श्राउड लगाता हूँ फिर दिखाता हूँ। देखिए तरीका सिंपल है, जैसे निकाला था वैसे ही लगाएंगे। तो देखिए जी यहाँ तक की प्रक्रिया अपनी पूरी हो गई है। तो अब लगा लेते हैं श्राउड के नट, मतलब फ़ैन के। अरे यार एक हाथ में रुको, हाँ ऊपर ऊपर वाले। और एक चीज़ है ना, रेडिएटर हमेशा चेक करना, सेम ला रहे हो नहीं ला रहे हो। मैंने तो चेक कर लिया था, वो चीज़ वीडियो में कवर नहीं करी। यहाँ का लग गया और सेम एक नीचे गिरी है, चलो उठा लेंगे। एक लगना है आपका इधर, इसको भी लगा लेते हैं। और इसके साथ कैप नहीं आया था, शायद जेन्युइन वाले के साथ कैप आता है, लेकिन कैप हम पुराना यूज़ कर लेंगे, अपना कैप बढ़िया है। ये लगा लेते हैं और दो बचे नीचे के वो भी लगा लेता हूँ। ये देखिए ये यहाँ लग गया ना, नीचे का ब्रैकेट होता है, इसमें बैठा के दो ब्रैकेट नीचे होते हैं, इसमें बैठ जाएगा। उसके बाद लगेगा इसमें ऊपर वाला ब्रैकेट, जो कि इस तरीके से लगता है, बता रहा हूँ। यह देखो यहाँ पर पॉइंट टाइप के दे रखे हैं, ये ये वाला इसमें बैठेगा इस तरीके से, इस तरीके से, सॉरी उल्टा कर दिया था, इस तरीके से। और यहाँ हो जाएगा स्क्रू टाइट, सेम होगा इधर। एक ये ब्रैकेट ये टाइट कर लिया, ये टाइट कर लिया, नीचे के बैठ गए हैं। और ये जो कंडेंसर है ना, ये इसके ब्रैकेटों में यहाँ बैठा लिया, ओके। ये दिख रहा होगा ना, ये देखो यहाँ भी, एक सेकंड दिखाऊँ अच्छे से, ये देखो यहाँ भी बैठा लिया है, बैठ ही गया है ऑलमोस्ट। और ये वाले में भी बैठ गया, ठीक है। अब क्या करना है, इस कंडेंसर के दो, एक यहाँ पर एक यहाँ पर, इन दो बोल्टों को लगा लेता हूँ फटाफट से। तो देखिए सारी फिटिंग मैंने कर ली है, ये फ़ैन का कनेक्शन भी यहाँ पर लग गया, ओके। और यहाँ पे थोड़ा आप देख रहे होगे ना, ये अल्ट्रेशन इसमें करना पड़ा है, क्यों? क्योंकि दोनों आफ्टर मार्केट है। ये पहले वाले में भी नहीं मिला था जब मैंने इसको पहले चेंज करा था, ओके। बट फिटिंग बढ़िया आ गई है, नीचे भी आ गई है। अब लगा लेना है, देखो ऊपर के हमने लगा लिए, अब जो नीचे वाला जो पाइप है ना, उसको भी आपको लगा लेना है यहाँ पर। देखो ये सेम, और साथ ही ये जो इसका ड्रेन पॉइंट है ना, इसको भी टाइट रखना, हाँ ये ढीला ना पता चला ऊपर से कूलेंट डाला और ये ढीला है। चलो ये लगा लेते हैं सेम उसी जगह पर जहाँ पुराना लगा था।
थोड़ा इसको ढीला कर लेना, हो सकता है कि ये टाइटली जाए क्योंकि नया है ना। इसको लगा लेता हूँ, इसको टाइट कर लेता हूँ, कूलेंट डालता हूँ, फिर उसके बाद आगे की चीज़ें आपको दिखाता हूँ। देखिए नीचे पूरा टाइट हो गया, ये कहाँ गया, ये देखो, ये है, ये भी टाइट है। ओके, अब करते हैं इसमें कूलेंट फिल। फिल करने से पहले चेक लें, चेक कर लेना सारे कनेक्शन सिक्योर हो, कहीं से लीकेज ना हो पाए। ओके, भरने लग गया ना, अभी धीरे धीरे जाएगा, आराम आराम से जाएगा। ये देखो जा रहा ना, अभी इतना नहीं, इसको दबा दबा के डालना पड़ेगा, पाइप प्रेस कर करके इस, इसमें जगह बनानी पड़ेगी। उससे पहले नीचे ज़रूर चेक करना यार, कोई लीकेज ना करो। और ना इस पानी को पूरा साफ़ कर लेना, ताकि ये जो कूलेंट गिरा हुआ ना पूरा पूरा साफ़ कर लेना, ताकि पता चल जाए कि कहीं से कोई लीकेज तो नहीं है। धीरे धीरे जाएगा, बस तरीका वही अपनाना है, इसको पाइपों को प्रेस करना है और डाल देना। मैं इसमें पूरा टॉप अप कर लेता हूँ, क्या ये चीज़ बार बार रिपीट करूँ, रिजर्वायर भी चेक कर लूँगा, फिर इसको फाइनल चेक करके सारी चीज़ें हो गई है। कैप भी लगा लिया, कैप मैंने पुराने यूज़ करा है, रिजर्वायर रिजर्वायर पूरा फिल कर लिया है जितना होना चाहिए। ये पाइप लग गया है पूरा, नीचे के भी लग गए हैं, और भी नहीं है पुराना, इसको धो लूँगा। ठीक है, अब करते हैं गाड़ी स्टार्ट, क्रॉस चेक कर लो, बढ़िया है, बढ़िया करके लग गया। ओके ठीक है, सब चीज़ें लगे। अब करते हैं स्टार्ट। फ़ैन के घूम के रुकने का दो बार वेट करेंगे, बस ये काम इतना अपना पूरा हो गया। ओके, गाड़ी स्टार्ट है। और एक चीज़ मैं बताता हूँ आपको, रेडिएटर या फिर कूलिंग सिस्टम से रिलेटेड काम करो ना, इस सुई को ज़रूर आपको चेक करना है। ओके, इसको थोड़ी देर देखना है, दो बार वही जैसे मैंने आपको पहले बताया, दो बार फ़ैन घूम के ऑन ऑफ होने देना है, बढ़िया काम करता है। फिर मैं आपको उसके बाद बताता हूँ। ठीक है, वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं खींच रहे, उसको इतने देर चेक कर लेता हूँ, ये यहाँ तक परफेक्ट काम करता है, तो फिर मैं वीडियो को आगे एंड करूँगा। ठीक है, ठीक है, फ़ैन अपना ऑन हो गया, टेम्परेचर भी अपना बढ़िया जा रहा है। अब वेट करते हैं फ़ैन के ऑफ होने का। एक बार आपका आवाज़ आ रही होगी फ़ैन की ना, अब रुकिए, वेट करते हैं ऑफ होने का, वो भी ज़रूरी है, जितना ज़रूरी ऑन होना उतना ही ज़रूरी फ़ैन का ऑफ होना भी। मैंने इससे पहले वीडियो में भी आपके साथ बताई थी ये बात। ऑफ हो गया बढ़िया करके, टेम्परेचर भी अपनी जगह, और एसी ऑन करने पर भी फ़ैन ऑन हो रहा है और ये ऑफ करने में ऑफ हो रहा है। ठीक है, और एसी से भी बढ़िया हवा आ रही है, काम बढ़िया करे। ओके, तो इस वीडियो को रखते हैं इतना ही, यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।